नमस्कार, Katha Kahaani Kavya में आपका स्वागत है। आइए हमारे साथ इस साहित्यिक सफर पर। मेरा नाम है मनीषा और हमारी आज की कहानी है jhansi ki Rani Lakshmibai का तीसरा भाग। पिछले भाग में हमारा परिचय अभी तक के सभी मुख्य पात्रों से हुआ। मनु चपल, हठीली और पैनी बुद्धि की थी। स्त्रियों की संगति कम प्राप्त होने के कारण लाज, संकोच और झिझक से दूर थी। तात्या दीक्षित की उसके लिए वर की तलाश झांसी के श्रीमंत विधुर गंगाधर राव पर आकर रुकी। श्रीमंत गंगाधर राव और मनु की सगाई हो गई। झांसी में शूद्रों और उच्च वर्णों में जनेऊ धारण करने को लेकर आंदोलन छिड़ा हुआ था। पजनेश और हृदयेश दो कवि उच्च वर्णों के प्रतिकूल लिखते थे, लेकिन हृदयेश की लोकप्रियता से खिन्न होकर पजनेश उच्च वर्ण के विद्वान शास्त्री और श्रृंगार शास्त्र के पारंगत नारायण शास्त्री के साथ रहने लगे। लोगों के यह कहने पर कि नारायण शास्त्री ने धर्म भ्रष्ट कर एक भंगिन को रखा हुआ है, इस बात की पुष्टि करने नारायण शास्त्री के यहाँ पजनेश जा पहुंचे। वहां एक युवा सुंदर स्त्री को आते देख उनका कवि मन आकर्षण और ग्लानि की खींचतान में पड़ गया। अब आगे। पजनेश जिस पक्ष का अभी तक जोरदार समर्थन करते चले आए थे, उसको उन्होंने छोड़ दिया। नारायण शास्त्री लगभग खामोश हो गए। नए उपनीतों ने बड़ाई स्वयं अपने हाथों में ले ली और एक आध जगह वह लड़ाई जीभ से खिसक कर हाथ और डंडे पर आ बैठी। झंझट का रूप जरा भयानक हो गया। मामला गंगाधर राव के पास पहुंचा। जाति और धर्म का झगड़ा था, इसलिए उन्होंने दखल देने की ठानी। नए जनेऊ वाले लोग बुलाए गए, प्रमुख ब्राह्मण भी। उस दिन कुछ वाद विवाद हुआ, पर राजा किसी निष्कर्ष पर नहीं पहुंचे। छोटी जाति के कहे जाने वाले जनेऊधारियों ने नारायण शास्त्री को पेश करने की मोहलत मांगी। एक दिन का समय मिला। उन लोगों ने नारायण शास्त्री को सहज ही राजी कर लिया। उसी दिन बिठूर से तात्या दीक्षित और युवक तात्या झांसी आए। दीक्षित ने बिठूर का सब समाचार राजा को सुनाया। राजा ने सब शर्तें मंजूर कर ली। मंगनी की रस्म बिठूर में हो आई थी, परंतु सीमंती इत्यादि विवाह की अन्य रीतियां झांसी में किसी मकान में होकर होंगी, इसका प्रबंध राजा ने अपने कर्मचारियों के सुपुर्द कर दिया।
इसके लिए युवक तात्या को झांसी में दो एक दिन के लिए ठहरना पड़ा। दूसरे दिन जनेऊ संबंधी झगड़े की पेशी होनी थी। युवक तात्या भी इस विलक्षण मुकदमे को सुनना चाहता था। दरबार में गया, उसको फौजी अफसर की पोशाक पसंद थी, खास तौर पर लोहे की फ्रांसीसी टोपी। गंगाधर राव ने उसको आदर के साथ बिठलाया। बाजीराव पेशवा का कर्मचारी और भविष्य की ससुराल से आया हुआ मेहमान। राजा अपने पदाभिमान के आतंक में आ गए और शास्त्रियों के थोड़े से ही विवाद के सुनने के बाद वे न्याय निष्ठुरता पर जम गए। राजा ने अपराधियों से पूछा, क्या ब्राह्मण बनना चाहते हो? अपराधियों में एक अधिक साहस वाला था। उसने उत्तर दिया, नहीं तो सरकार। फिर यह अनुचित काम क्यों किया? अनुचित तो नहीं है सरकार। क्यों रे, अनुचित नहीं है? सरकार, ब्राह्मणों के अलावा और भी अनेक जातियां भी तो जनेऊ पहनती हैं। अबे बदमाश, उन जातियों की बराबरी करता है। वह चुप रहा। गंगाधर राव का क्रोध चढ़ लेने पर उतरता मुश्किल से था। बोले, जनेऊ तोड़कर फेंक दे और फिर कभी आगे न पहनना। उसने हाथ जोड़े सिर नीचा कर लिया। राजा ने कड़क कर कहा, क्या कहता है, अपने हाथ से तोड़ता है या तोड़वाऊं? उसने उत्तर दिया, अपने हाथों से तो हम लोग अपने जनेऊ नहीं तोड़ेंगे, चाहे प्राण भले ही निकल जावें। आप राजा हैं, चाहे जो करें। गंगाधर राव की आंखों के लाल डोरे रक्त हो गए। चोबदार को हुक्म दिया, एक पतला तार लाओ, तांबा लोहा किसी का भी, जल्दी लाओ। वह दौड़ कर ले आया। आगे मंगवाई गई। तार को जनेऊ का आकार बनाकर गर्म किया गया। आज्ञा दी, यह गरम जनेऊ इसको पहनाओ। अपराधी ने गर्व से सिर ऊंचा किया, आकाश की ओर एक क्षण के लिए हाथ बांधकर देखा और फिर नतमस्तक हो गया। वह गरम जनेऊ उसके कंधे को छुआया ही गया था कि युवक तात्या ने विनय की, महाराज, धर्म की रक्षा करिए, यह ठीक नहीं है। गंगाधर राव ने वह गरम जनेऊ तुरंत अलग करा दिया। युवक से बोले, श्रीमंत पेशवा भी तो यही दंड देते। नहीं सरकार। युवक ने निर्भयता के साथ सम्मति दी। धर्म अपने विश्वास की बात है, इसमें राज्य को तटस्थ रहना चाहिए। लोकाचार भी? गंगाधर राव ने जरा सा मुस्कुरा कर प्रश्न किया। हाँ महाराज, युवक ने विनीत और मधुर स्वर में उत्तर दिया। लोकाचार समय समय पर बदलते रहते हैं।
गंगाधर राव के क्रोध ने कुछ ठंडक पाई। उनकी दृष्टि उस युवक के टोप पर जा टिकी। कुछ क्षण ठहरी, कुतूहलवश पूछा, यह टोप क्यों लगाते हो? युवक ने उत्तर दिया, मैं सिपाही हूँ। राजा को इस उत्तर पर हँसी आई। बोले, हमारे यहाँ तात्या दीक्षित एक शास्त्रज्ञ ब्राह्मण हैं, सो जानते ही हो। तुम सिपाही ब्राह्मण हो, परंतु नाम से बुलाने में कभी-कभी गड़बड़ हो सकती है, इसलिए तुमको तात्या टोपी वाले या सीधा टोपे कहें तो कैसा? हंसकर युवक ने जवाब दिया, श्रीमंत सरकार, मुझको इसी छोटे से नाम से लोग पुकारते हैं। मुझे भी पसंद है, राजा ने कहा। फिर जनेऊ वाले अपराधियों को बनावटी रूखे स्वर में डांटते हुए बोले, इस युवक ने तुमको बचा लिया, भाग जाओ। वे लोग चले गए। राजा ने तात्या टोपे को नाटकशाला के लिए आमंत्रित करते हुए कहा, टोपे, आज रात को हमारी नाटकशाला में रत्नावली नाटक खेला जाएगा, आना। बहुत अच्छा अभिनय, गायन, वादन और नृत्य है। पहले कभी देखा? नहीं सरकार, टोपे ने उत्तर दिया। पढ़ा है? नहीं सरकार। समय से जरा पहले आ जाना, मैं तुमको कथानक वहीं बतलाऊंगा। संध्या के कुछ घड़ी पीछे तात्या टोपे नाटकशाला पहुंच गया। राजा ने रत्नावली का कथानक उत्साहपूर्वक सुनाया और रंगमंच पर आने वाले अभिनेताओं के नाम और गुण बतलाए। कहा, रानी वासवदत्ता का अभिनय मोतीबाई करेंगी, बड़ी कलावती हैं, और सागरी का अर्थात रत्नावली का अभिनय जूही करेगी। नृत्य बहुत अच्छा करती हैं, गाती भी हैं, नाटकशाला में हाल ही में आई हैं। नाटक समय पर ही शुरू हो गया। राजा के निकट बैठे हुए नवागंतुक तात्या टोपे को सभी पात्र बहुधा देखते थे। सुंदर, बलिष्ठ और किसी उमंग में तना हुआ और सिर पर विलक्षण टोपी। रानी वासवदत्ता का अभिनय मोतीबाई ने बहुत अच्छा किया। सागरी का रत्नावली का अभिनय जूही ने खूब निभाया, नाची भी बहुत अच्छा। टोपे को वह सब कुछ भला लगा, परंतु उसके मुंह से वाह या आह कुछ भी नहीं निकला। नाटक की समाप्ति पर गंगाधर राव रंगशाला के श्रृंगार कक्ष में नहीं गए। टोपे से पूछा, कैसा रहा? सरकार ने जैसा कहा था ठीक वैसा ही सब कुछ हुआ है। नृत्य कैसा था जूही का?
टोपे ने सावधानी के साथ जवाब दिया, मैंने इससे पहले नृत्य देखे ही नहीं है। मुझे तो बड़ा विलक्षण जान पड़ा। राजा प्रसन्न हुए। उन्होंने प्रस्ताव किया, थोड़े दिन ठहर न जाओ झांसी में, कुछ और अच्छे अच्छे अभिनय देखने को मिलेंगे। टोपे ने कृतज्ञता पूर्वक स्वीकार किया। जनेऊ विरोधी पक्ष वाले किले से परम प्रसन्न लौटे। अपने पक्ष की विजय का समाचार बहुत गंभीरता के साथ सुनाना शुरू करते थे और फिर पर पक्ष की मिट्टी पलीत होने की बात खिलखिलाकर हंसते हुए समाप्त करते थे। शहर भर में धूम मच गई। तांबे और लोहे के जनेऊ आगी में लाल करके राजा ने पहनाए। नहीं तो इन्होंने आज जनेऊ पहने थे, कल वेदों की ऋचाएं आल्हा की तरह गली गली बकते फिरते। कोई कहते थे, अजी बड़ी कुशल समझो, बिठूर वाले महिमान दरबार में न होते तो राजा सिर काट कर फेंक देने का हुक्म दे चुके होते। नारायण शास्त्री यह सब वांग्मय चुपचाप सुनते हुए घर आ गए। उदास थे। किवाड़ लटका कर पौर के चबूतरे की चटाई पर लेट गए। देर तक लेटे रहे। संध्या हो गई, अंधेरा छा गया। वह उठे, दिया बत्ती की, कुछ खा पी कर फिर पौर में आ बैठे। किसी ने धीरे से सांकल खटकाई। नारायण शास्त्री ने किवाड़ खोले, छोटी थी, भीतर आ गई। शास्त्री ने किवाड़ बंद करके सांकल चढ़ा दी। छोटी चबूतरे पर बैठ गई। शास्त्री की उदासी जा चुकी थी। छोटी के नेत्रों में कटाक्ष सरल था, परंतु सरल चितवन में ही मद बहुत। छोटी ने अपने घुटने पर थोड़ी टेक कर नजर उठाई। बरौनिया भौहों के ऊपर जाने को हुई। बोली, मैं तो बड़ी हैरान हूं। लोग बहुत तंग करते हैं, छेड़ते हैं, आपका नाम ले लेकर आवाजें कसते हैं। शास्त्री ने भौहों से कोड़ कर कहा, हम्म, बकने दो छोटी, जरा भी परवाह मत करो। मुझको आप ही की फिक्र रहती है, अपने लिए कोई खटका नहीं। मेरी जात वाले लोग मुझको जात बाहर करना चाहते हैं। सुख-बुक चल रही है। फिर क्या करोगी? क्या करूंगी आप ही बतलाइए। देखा जाएगा। कब? जब बात सामने आवेगी तब। और ये लोग जो मुझसे छेड़छाड़ करते हैं उनका क्या करूं? उनसे आंख बरकाओ, कान मूंद कर अपना रास्ता लिया करो। ऐसी छेड़छाड़ को तो मैं अनसुनी कर सकती हूँ, करती ही रहूंगी। पर वे प्रेम की बातें करते हैं। अच्छा? हाँ, कोई अप्सरा कहता है, कोई कविता न्योछावर करने की बात कहता है, कोई सौगंध खाता है कि तेरे लिए सब कुछ छोड़ने को तैयार हूं।
तुम क्या जवाब देती हो? किसी को कुछ, किसी को कुछ। कुछ से मैंने पूछा, जनेऊ भी उतार देने को तैयार हो? उन लोगों ने इस सवाल के पलटे में क्या कहा? उन्होंने कहा उतार देंगे। छोटी मुस्कुराई। शास्त्री को गुस्सा आया। थोड़ी देर सोचते रहे, कभी सिर खुजलाते और कभी छोटी को देखते थे। बोले, छोटी यदि बात ऊपर ही आ जावे और मैं मारे जाने तक के लिए तैयार हूं, तुम पक्की हो? उसने दृढ़ता के साथ उत्तर दिया। क्या आपने कभी कोई कचाहट पाई? शास्त्री ने नीची गर्दन करके कहा, वैसे ही पूछा था। एक काम करना होगा। क्या? शास्त्री ने प्रश्न के रूप में उत्तर दिया। क्या इन लोगों के जनेऊ उतरवा सकोगी? छोटी सहज वृत्ति से बोली, जनेऊ उतरवाने के बदले में कुछ देना न पड़ेगा? क्या बड़े बड़े लोग यूं ही जनेऊ उतार कर दे देंगे? कौन कौन लोग हैं? जाति और नाम तो बतलाओ। छोटी ने ब्यौरेवार बतलाया। लंबी सूची थी। बतलाने में समय लगा। शास्त्री को फिर क्रोध आया। थोड़ी देर जलते भुनते रहे। उसी समय ऐसा जान पड़ा जैसे किसी ने बाहर से सांकल चढ़ा दी हो। छोटी चौंकी। उसने शास्त्री को इशारा किया। शास्त्री धीरे से किवाड़ों के पास गए, आहट ली। बाहर कुछ खुसफुसाहट और पैरों का शब्द सुनाई पड़ा। छोटी को संकेत किया, वह आंगन में चली गई। शास्त्री ने भीतर की सांकल खोलकर किवाड़ खोलना चाहा, न खुला। बाहर से सांकल चढ़ी हुई थी। उन्होंने भीतर की सांकल फिर चढ़ा ली। आंगन में छोटी के पास गए। कहा, ये लोग किसी पाजीपन पर तुले हुए हैं। छोटी जरा आतुरता के साथ बोली, मैंने अभी अभी पूछा था कि ऐसा समय आने पर क्या करूं? समय आ गया, अब बतलाइए। शास्त्री ऊपर से दृढ़ और भीतर से घबराए हुए थे। चुप रहे। छोटी शांति के साथ बोली, आप चिंता छोड़ें, किसी तरह अपने को बचावें। मुझको चाहे मारकर घर के कुएं में डाल दें, कह दें कि छोटी यहां कभी आई ही नहीं। शास्त्री ने दृढ़तापूर्वक कहा, क्या कहती है छोटी? मेरे भीतर अभी कुछ बाकी है जो मुझको मरने के समय भी धीरज दे सकता है। अब सब उधड़ गया। राजा के सामने जाना पड़ेगा।
मैं चाहता हूं कि तुम्हारा बाल बांका ना हो। कह देना कि शास्त्री ने जबरदस्ती की। मैं वैसे भी मारा जाऊंगा, तुम इस तरह बच जाओगी। कभी नहीं, छोटी गर्व के साथ बोली। अगर हमारी जात में कोई गुण है तो एक, हम लोग बेईमानी कभी नहीं कर सकते। शास्त्री सोच विचार में पड़ गए। कुछ देर बाद उन्होंने एक अनुरोध किया, कुछ ना कुछ झूठ बनाना पड़ेगा। सिवाय उस झूठ के और जो कहिए कह दूंगी। तुम कुछ ब्राह्मणों, बनियों इत्यादि के नाम लेकर कह सकती हो कि इन लोगों ने अपने जनेऊ उतार कर तुम्हारे हवाले किए हैं। जिन जिन लोगों ने मेरा धर्म मांगा उन्हीं उन्हीं लोगों का नाम लूंगी, औरों के नहीं। पर जनेऊ कहाँ हैं? जनेऊ मैं देता हूं, नए हैं उनको मैला कर लेना, कुछ उतारे हुए भी हैं उनको नयों में मिला लेना। जल्दी करिए, अभी तो मैं निकल जाऊंगी। कैसे? आप अपना काम देखिए, मैं निकल जाऊंगी। शास्त्री ने बहुत से नए पुराने जनेऊ छोटी को दे दिए। छोटी ने प्रस्ताव किया, आप पौर का दिया भीतर रख दीजिए, किवाड़ खुलवाने का उपाय कीजिए। तब तक मैं खपरेल पर से कूद कर घर जाती हूँ। देर लगी तो ये लोग मेरी जात वालों को दरवाजे पर इकट्ठा कर देंगे और फिर मैं बहुत मारी पीटी जाऊंगी। अभी तो मुझको कोई न छुएगा। शास्त्री ने मान लिया। उन्होंने किवाड़ खोलने की कोशिश की परंतु न खुले। हल्ला करना ठीक न समझा। छोटी खपरेल से कूद कर निकल गई, परंतु उसके मार्ग में रुकावट डाली गई। फिर भी यह अपने घर पहुंच गई, यद्यपि घिरी हुई थी। जनेऊ का प्रश्न समाप्त नहीं हुआ था कि यह विकट रौरा खड़ा हो गया। जिन थोड़े से लोगों का जीवन विविध समस्याओं के कांटों पर होकर सफलतापूर्वक गुजर रहा था, वे तो नारायण शास्त्री के कृत्य की निंदा करते ही थे, परंतु जिनका भीतरी जीवन बाहरी छल से भिन्न था, जो जीवन के कांटों पर गुलाब की सेजों को अंगूरी की या महुए की मोहक सिंचाई से मीठा बना बनाकर हर घड़ी को मौजों में बांट बांट कर चल रहे थे, उन्होंने नारायण शास्त्री की सबसे ज्यादा बुराई की। पाखंडी है, पाजी है, धर्मद्रोही राक्षस है इत्यादि, और उसको कम से कम प्राणदंड मिलना चाहिए, और छोटी को उसके टुकड़े टुकड़े करके सियारों को खिला देना चाहिए, क्योंकि उसी ने तो एक विद्वान ब्राह्मण को पतित किया। इतनी बड़ी बात बिना विलंब राजा के पास न पहुंचे, यह असंभव था। राजा ने जब सुना, कभी हंसी आती थी और कभी उनको क्षोभ संताप होता था। छोटी और नारायण शास्त्री बुलाए गए।
मालूम होता था जैसे शास्त्री कुछ घंटों में ही बूढ़े हो गए हों। छोटी चिंतित थी, परंतु उसके पैर जम जम कर किले की ओर गए थे। जब वह गंगाधर राव के सामने पहुँची, तब उसको पसीना जरूर आ गया था। इस मामले का निर्धार सुनने के लिए भी तात्या टोपे गया। नारायण शास्त्री को उस विभत्स में डूबा देखकर राजा को बड़े जोर की हँसी आने को हुई। उन्होंने कठोरता के साथ अपना दुस्सह संयम किया, पूछताछ शुरू की। यह क्या हुआ शास्त्री? जो होना था सरकार, हो गया। कैसे हुआ? क्या कहूं श्रीमंत? बतलाना तो पड़ेगा, ना बतलाने से ज्यादा नुकसान होगा। क्या बतलाऊं महाराज? यह कैसे हुआ? तप और संयम के अतिरेक से जब शरीर ने ताड़ना न सह पाई, तब जो जो कुछ उसके सामने आया ग्रहण कर लिया। तुमको तो लोग बहुत दिन से श्रृंगार शास्त्री कहते हैं। वह तो उपकरण मात्र था। सुनता हूं कोकशास्त्र का भी अध्ययन किया है। हाँ सरकार। क्यों? उस शास्त्र में मैंने अपने संबंध के प्रसंग ढूंढने के लिए और यह जानने के लिए कि इसमें ऐसा क्या है जिसने महर्षि वात्स्यायन से कामसूत्र की रचना करवाई। क्या पाया? प्रकृति के साथ जीवन की टक्कर। आगे क्या पाओगे? यह मेरे हाथ में नहीं है सरकार। तब किसके हाथ में है? सरकार के। राजा ने थोड़ी देर सोचा, उपस्थित लोगों पर दृष्टि घुमाई, छोटी की विनम्र आंख को देखा, बड़े पलक और बड़ी बरौनियां। फिर अपने ब्राह्मणत्व का ख्याल किया, बोले, इस लड़की को तुरंत झांसी का राज्य छोड़ना पड़ेगा। इसके लिए देश निकाले का दंड काफी है। तुमको, छोटी ने तुरंत दृढ़ स्वर में टोका, श्रीमंत सरकार शास्त्री महाराज का कोई कसूर नहीं है। मैं इनके पीछे पड़ गई, इसलिए इनका पतन हुआ। मेरे दंड को बढ़ाकर इनके दंड की कमी को पूरा कर लीजिए। मैं सिर कटवाने के लिए तैयार हूं। राजा को रत्नावली नाटक का एक दृश्य प्रासंगिक न होने पर भी याद आ गया। रत्नावली को भगवान ने आत्मवध से बचाया था। ठहर जा लड़की, शास्त्री तुमको विधिवत प्रायश्चित करना पड़ेगा, पंचगव्य इत्यादि।
और इसको देश निकाला होगा? हाँ। नतमस्तक अपराधी का सर ऊँचा हुआ, जैसे कीचड़ में से कमल फूट पड़ा हो। बोला, सरकार मैं प्रायश्चित नहीं करूँगा। मैंने कोई पाप नहीं किया है। यदि मुझको प्रायश्चित की आज्ञा दी जाती है तो पहले लगभग आधे शहर को पंचगव्य लेना पड़ेगा। क्यों? राजा ने जरा विस्मय के साथ पूछा। शास्त्री ने छोटी से आग्रह किया, बतला दे सरकार को। छोटी ने अपने वस्त्रों में से मिट्टी की दो डबलियाँ निकाली और उनमें से जनेऊ। राजा ने उत्सुक होकर प्रश्न किया, यह क्या है छोकरी? नीची गर्दन किए बिना आँख मिलाए छोटी ने उत्तर दिया, बड़ी जातों के जिन जिन लोगों ने मुझको फांसने की कोशिश की, उन सबके मैंने जनेऊ उतरवाए और इन डबुलियों में इकट्ठे किए। सुनने वाले सन्नाटे में आ गए। राजा जरा असमंजस में पड़े, फिर यकायक हंसकर शास्त्री से बोले, तुमने इस स्त्री को केवल अपना तन ही दिया या मन भी? शास्त्री ने कोई उत्तर नहीं दिया। छोटी कुछ कहना चाहती थी, परंतु राजा ने उसको हाथ के संकेत से वर्जित करके शास्त्री से फिर प्रश्न किया, तुम इस स्त्री को भ्रष्ट समझते हो या नहीं? शास्त्री के मुँह से यकायक निकला, नहीं सरकार। गंगाधर राव कुछ क्षण विचार निमग्न रहे, फिर गंभीर स्वर में बोले, इस स्त्री के साथ और किसी का भी संसर्ग नहीं है। मैं इस नतीजे पर पहुँचा हूँ। इन यज्ञोपवीतों की कहानी तुम्हारी ही गढ़ंत जान पड़ती है। मैं सूत के इन डोरों को छूना नहीं चाहता। यदि परीक्षा करूँ तो पुरानी में ब्रह्मगांठ लगी होगी और नई बिना किसी गांठ के होंगे। ये सब तुम ही ने इसको दिए होंगे। शास्त्री पसीने में तर हो गए। राजा कहते गए, तुम समझते होंगे कि तुम्हारे सिवाय सब मूर्ख हैं। तुमको अवश्य कठोर दंड देता, परंतु तुमको दंड देने से इस अभागी का दंड भार बढ़ जाएगा। छोटी रोने लगी। मैं भुगतने को तैयार हूँ। राजा ने रूखे स्वर में शास्त्री से कहा, तुम प्रायश्चित पंचगव्य के लिए तैयार नहीं हो, इसलिए तुमको भी झांसी तुरंत छोड़नी पड़ेगी। शास्त्री प्रसन्न हुए। बड़ा अनुग्रह हुआ, मैं इसी के साथ झांसी छोड़ देने को तैयार हूँ। वे दोनों चले गए। राजा ने तात्या टोपे की ओर देखा, वह बिल्कुल संतुष्ट जान पड़ता था। राजा ने सोचा, बहुत सस्ता छूटा वह। वह लड़की छोटी जाति की होने पर भी इस ब्राह्मण से बड़ी है। देश निकाला दे दिया काफ़ी है। बिठूर के लोग भी इसी निर्धार से संतुष्ट होंगे। अधिक कड़ा दंड देने से झांसी के बाहर बदनामी ज़्यादा होती। और फिर अंग्रेज़? अंग्रेज़?
फिर और आगे वो नहीं सोच पाए। छोटी और शास्त्री दूसरे दिन झांसी छोड़ चले गए। मोरोपंत, मनुबाई इत्यादि के ठहरने के लिए कोठी कुआं के पास एक अच्छा भवन शीघ्र ही तय हो गया। तात्या टोपे कुछ दिन झांसी ठहरा रहा। निवास स्थान की सूचना बिठूर शीघ्र भेज दी गई। टोपे को बिठूर की अपेक्षा झांसी ज्यादा पसंद आई। उसकी कल्पना गंगाधर राव की नाटकशाला में बार बार उलझ जाती थी। इसके सिवाय झांसी का रहन सहन, यहाँ के स्त्री पुरुष और यहाँ का प्राकृतिक वातावरण उसको ब्रह्मावर्त के गंगा तट से अधिक मनोहर लगे। जब बिठूर लौटा, अवसर पाकर उन बालकों ने झांसी के विषय में सवालों की झड़ी लगा दी। नाना, क्या झांसी बिठूर से बड़ा नगर है? तात्या, कुछ बड़ा ही होगा। किला बड़ा है, नगर के चारों ओर पर कोटा है। बस्ती पहाड़ी की ऊंचाई नीचाई पर बसी है, इसलिए बरसात में कीचड़ नहीं मचती होगी। घर घर कुएं हैं। नगर के भीतर इधर उधर फल फूलों के बगीचे, भीतर बाहर तालाब, अच्छे अच्छे मंदिर। किला पहाड़ी पर है, उसमें राजमहल है। महादेव और गणपति के मंदिर हैं। एक बड़ा महल नीचे है, महल के पीछे नाटकशाला। मनु, नाटकशाला? उसमें क्या होता है? अच्छे अच्छे नाटक खेले जाते हैं, गायन वादन होता है। मैं भी देखूंगी। श्रीमंत राजा साहब तो नित्य ही नाटकशाला में जाते हैं, मुझको भी बुलवा लेते हैं। हाथी कितने हैं? दस या शायद ज्यादा हों। घोड़े? सरकार को घोड़े की सवारी पसंद नहीं है, ताम झाम में चलते हैं। नाना, सेना कितनी है? कई हजार है। मनु, ठीक नहीं गिनी? बिल्कुल ठीक तो नहीं, परंतु आठ और दस हजार के बीच में होगी। लोग कैसे हैं? उनके शरीर दृढ़ और स्वस्थ हैं। व्यापार अच्छा है, शहर में चहल पहल मची रहती है, धन धान्य खूब है, गरीबी बहुत कम देखने में आई है। स्त्री पुरुष सुखी दिखलाई पड़ते थे। संध्या समय लोग फूलों की माला डाले बगीचों और बाजारों में घूमते हैं। स्त्रियां घी के दिए थालों में सजाकर पूजन के लिए लक्ष्मी जी के मंदिर में जाती हैं। राव साहब, कुश्ती मलखम्ब के अखाड़े हैं? मैं भी यही पूछना चाहती थी। हैं तो, परंतु लोगों में गाने बजाने का अधिक शौक दिखलाई पड़ता है। राव साहब, क्या रास्तों में गाते बजाते फिरते हैं? नहीं तो। फिर क्या नाटकशाला में गाते बजाते हैं?
नहीं, घरों पर, समाजों, उत्सवों पर। जान पड़ता है मानो गाने का मिस ढूंढ रहे हों। स्त्रियां तो गाने का कोई ना कोई बहाना लिए रहती हैं। पीसने के समय तो सब कहीं स्त्रियां गाती हैं, परंतु झांसी में पानी भरने जावें तो गाएं, पानी भरते समय गाएं। शायद मरती भी गाते गाते होंगी। झांसी में तोपें कितनी हैं? बड़ी तोपें चार हैं, बहुत बड़ी हैं। छोटी तो बहुत हैं। किले के भीतर तालाब है? नहीं, एक पोखरा है। एक बड़ा कुआं भी है, उसमें बहुत पानी रहता है। न जाने पहाड़ पर किसने खुदवाया होगा। नाना, आदमियों ने खुदवाया होगा, देव दानव तो खोदने आए न होंगे। तात्या को बाजीराव ने बुलवाया। बाजीराव ने पूछा, बच्चों में क्या बातें कर रहे थे? तात्या, झांसी का हाल सुना रहा था। बाजीराव, नारायण शास्त्री वाली बात तो नहीं सुनाई? नहीं सरकार, और न नाटकशाला की गाने नाचने वालियों की। तुम मोरोपंत के साथ कुछ दिन के लिए झांसी जाओगे? हाँ श्रीमंत। बाजीराव, मुहूर्त पास का निकला है, जल्दी जाना होगा। हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। आपको अभी तक ये कहानी कैसी लगी हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं। आपके कमेंट्स और लाइक हमें प्रोत्साहित करते हैं और इससे चैनल की भी मदद होती है। अपने दोस्तों और परिवार के साथ कहानियाँ शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें। इससे हमारे अपडेट्स आपको सबसे पहले मिलेंगे। जल्दी ही मिलते हैं कहानी के अगले भाग के साथ।